आज के इस कारेक्रम में आप सभी का स्वागत है इस श्रंखला के पिछले कारेक्रमों में हमने सीखा था एक द्विगात समिकर्ण को हल करना गुर्णखन्ड विधी से और पूर्ण वर्क विधी से आए आज सीखें गनित के महतपूर्ण अवधारना किस तरह से हमारी समश्याओं को हल करने में हमारी मदद करती है आए शुरुवात करते हैं एक पहली नुमा प्रश्न से प्रश्न है एक विध्याले के विदाई समारों में शामिल विध्यार्थियों में प्रत्येक ने एक दूसरे को एक-एक उपहर दिया यदि उपहारों की कुल संख्या 132 है तो विद्यार्थियों की संख्या ग्यात कीजिए अगर हम मान लें कि समारों में कुल X विद्यार्थी शामिल हुए तो यह इस पस्ठ है कि कोई भी विद्यार्थी खुद को तो उपहार दे नहीं सकता आता है परतेक विद्ध्यार्थी द्वारा दूसरे विद्ध्यार्थियों को दिये गई उपहारों की कुल संख्या हुई एकस घटा एक जब एक विद्यार्थी X घटा एक उपहार देता है तो X विद्यार्थी कुल कितने उपहार देंगे X गुना X घटा एक और कुल उपहार दिये गए 132 तो आईए इस समझ्या को लिखने का प्रियास करते हैं माना विद्यार्थियों की संख्या बराबर है X एक विद्यार्थी द्वारा दिये गए उपहानों की संख्या बराबर होगी X घटा 1 तो X विद्यार्थियों द्वारा दिये गए उपहानों की संख्या होई X गुणा X घटा 1 अब क्योंके कुल उपहार दिये गए हैं 132 आता है x और x घटा 1 का गौनफल 132 होगा आईए देखें x गुना x घटा 1 बराबर 132 इस कोश्चक में x की गुना करें तो हमें मिलता है x की गहाद 2 घटा x बराबर 132 इस को समिकर्ण के बायंपक्ष में लाने पर हमें मिलता है x की गहाद 2 घटा x घटा 132 बराबर 0 अब x की गहाद 2 घटा x घटा 132 के गुनखंड अगर हम करें तो हमें गुनखंड प्राप्त होते हैं X जमा 11 और X घटा 12 अब क्योंकि इन दोनों ग्रॉणखंडों का गॉणफल 0 है या तो एक्स जमा 11 का मान 10 है या एक्स घटा 12 का मान 10 ने है इनको शूने रखने पर हमें X का मान प्राप्त होता है घटा 11 या X बराबर 12 अर्थात विद्यार्थियों की संख्या या तो घटा 11 है या 12 आप समझ सकते हैं कि विद्यार्थियों की संख्या कभी भी रिनात्मक नहीं हो सकती अते हमें प्राप्त होता है कि समाहरों में शामिल विद्यार्थियों की कुल संख्या थी 12 इस प्रकार द्विधात समीकर्ण के इस हल्का प्रियोक कर हम यह जान पाते हैं कि समाहरों में कुल 12 विद्यार्थि शामिल हुए थे इस समस्या का अगर हम विशलेशन करें तो हमने देखा कि हमने सबसे पहले जिस राशी को हमें ग्याद करना था हमने उसको माना था X और उसके बाद जो राशियां हमें समस्या में दी गई थी हमने उनको समस्या का विशलेशन कर प्राप्त किया और फिर हमने इनका आपस में संबंध इस्तापित किया जो समानेत है एक द्विधात समिकर्ण हमें मिलता है आईए इसके कुछ पदों को इस प्रकार से समझे पद एक में हम ग्यात की जाने वाली राशी को कोई चर जैसे X म हमें उन्हें लिख लेते हैं और पद तीन में ज्यात और अग्यात राशियों में प्रश्न के अमसार संबंध इस्तापित करते हैं जो समान्यत है एक द्विधात समिकर्ण होता है पद चार में हम द्विधात समिकर्ण को हल कर अग्यात राशी का मान प्राप्त कर लेते हैं विद्यार्थियों हम प्रतेक समस्या में इन ही चार पदों के अनुरूप समस्या का विशलेशन करेंगे और उससे प्राप्त राशियों को एक द्विघात समीकर्ण के रूप में परिवर्तित करेंगे और उसको हल कर अग्यात राशी का मान प्राप्त करेंगे आप जानते हैं परिक्षा में अच्छे अंग प्राप्त करने वाले छात्रों को छात्रवत्यां प्रदान की जाती है वैसे ही जो बच्चे खेल कूद में अच्छा प्रदर्शन करते हैं उन्हें छात्रवत्यां मिलती है परन्तु कई बार ऐसा होता है कि छात्रवत्ती की राशी कम्या जादा हो जाती है छात्रवत्ती के लिए अधिक छात्रों का चैन हो जाता है ऐसी इस्थिती में परतेग छात्र को मिलने वाली राशी में या छात्रों की संख्या में परिवर्तन हो जाते हैं क्या द्विघात समीकरण इस तरह की गंड़नाओं को प्राब करने में हमारी साहता करती है आईए देखते हैं एक प्रश्न है छे हजार पांच सो रुपे छात्र व्रत्ति के रूप में कुछ छात्रों में समान रूप से वित्रित किये जाने है परंतु 15 अधिक छात्रों का चैन हो जाने से प्रत्येग छात्र को 30 रूपे कम मिले प्रारंब्ध में छात्रों की संख्या बताई obligations dot हम पद एक के अमसार अगर माल ने कि छात्र वतति के लिए प्रारंब्ध में चैनित छात्र एक्क थे उस स्थिती में अगर हम देखें तो परते और अधिक छात्र जब 15 अधिक छात्रों का चैन हो गया तो यह राशी परिवर्तित होकर हो जाती है 6500 बटे एक्स जमा 15 और अब प्रतेक छात्र को 30 रुपे कम मिलते हैं आईए इस समस्या को लिखने का प्रयास करते हैं हमने माना था प्रारंभ में चात्रों की संख्या बराबर एक्स कुल राशी जो वित्रित की जानी है वह है 6500 रुपे इस स्थिती में अगर यह है राशी वित्रित की जाए तो प्रतेक छात्र को मिलेंगे 6500 बटे एक्स रुपे परंतु वित्रन के समय क्योंकि 15 चात्रों का चयन अधिक हो गया है अते अब चात्रों की संख्या है एक्स जमा पंद्रा अब एक्स जमा पंद्रा चात्रों की स्थिती में प्रतेक छात्र को जो राशी मिलेगी वह होगी 6500 बटे एक्स जमा पंद्रा प्रारंब में हमने माना के चात्रों की संख्या थी एक्स अते प्रतेक छात्र को मिलने वाली राशी होगी 6500 बटे एक्स अब प्रतेक छात्र को 30 रुपे कम मिल रहे हैं और अब मिलने वाली राशी है 6500 बटे एक्स जमा पंद्रा समीकर्ण के बाएं पक्ष में लगुत्तम लेने पर लगुत्तम है एक्स और हमें प्राप्त होता है 6500 गटा 30 एक्स बराबर 6500 बटे एक्स जमा पंद्रा गुणा करने पर हमें प्राप्त होता है 6500 एक्स गटा 30 एक्स की घाथ दो जमा 97500 गटा 450 एक्स बराबर 6500 एक्स अब हम पाते हैं कि समीकर्ण के दोनों पक्षों में 6500 एक्स है और दोनों का चिन भी समान है अत्य है निरस्थ हो जाता है और हमें प्राप्त होता है गटा 30 एक्स की घाथ दो गटा 450 एक्स जमा 97500 बराबर 6500 समीकर्ण को दोनों पक्षों में घटा 30 से भाग दें तो हमें समीकर्ण मिलता है एक्स की घाथ दो जमा 15 एक्स घटा 3250 बराबर 6500 समीकर्ण के बाएं पक्ष के गवर्णखंड करने पर हमें प्राप्त होता है एक्स जमा 65 और एक्स घटा 50 बराबर 0 समीकर्ण के इन दो गवर्णखंडों को जीरो से तुलना करने पर हमें मिलता है एक्स बराबर घटा 65 या एक्स बराबर पचास आप समझ सकते हैं कि छात्रों की संख्या कभी रिनात्मक नहीं हो सकते आते एक्स बराबर घटा 65 हमारा उत्तर नहीं हो सकता छात्रों की संख्या हमें प्राप्त होई एक्स बराबर पचास अपने दैनिक जीवन में हम सभी अक्सर खरीदने और बेचने की घटनाओं को होते हुए देखते हैं इन घटनाओं में कभी बेचने वाले और खरीदने वाले को लाब होता है तथा कभी हानी इस प्रकार की घटनाओं को करने में भी हम दुखात समिकर्ण का प्रयोग कर सकते हैं कैसे आईए एक प्रश्न को देखते हैं प्रश्न है मोहन को एक दिवार घटी 75 रुपे में बेचने पर उतने ही प्रतिशत लाब होता है जितना घटी का क्रेमूल है घटी का क्रेमूल ग्याद कीजिए अब अगर हम मान लें कि घटी का क्रेमूल एक्स है तो मोहन को लाब होगा एक्स का एक्स प्रतिशत अर्थात एक्स गुणा एक्स बटे 100 आईए इसे लिखने का प्रयास करते हैं घटी का क्रेमूल था एक्स मोहन को लाब लेना है एक्स का एक्स प्रतिशत जो होगा एक्स गुणा एक्स बटे 100 अगर क्रेमूल एक्स है और लाब एक्स की घात दो बटे 100 तो घडी का विक्रेमूल होगा एक्स जमा एक्स की घात दो बटे 100 प्रतिशन के अनुसार विक्रेमूल है 75 रुपे एक्स जमा एक्स की घात दो बटे 100 बटे 100 बटे 100 तो दो प्रतिशत बटे दाएपक्ष का लगुत्तम लेने पर हमें मिलता है सो एक्स जमा एक्स की घात दो बटे सो बराबर पिछहत्तर गुणा करने पर हमें प्राप्थ होता है एक्स की घात दो जमा सो एक्स बराबर पिछहत्तर सो पिछहत्तर सो को समीकरण के बाएपक्ष में लाने पर यह द्विघात समीकरण है एक्स की घात दो जमा सो एक्स घटा पिछहत्तर सो बराबर शून्य इस बाएपक्ष के गुण्खंड हम करें तो हमें गुण्खंड मिलते हैं एक्स घटा पचास और एक्स जमा एक्सो पचास एक्स का मान हमें प्राप्थ होता है पचास या घटा एक्सो पचास हम जानते हैं कि किसी भी वस्तू का क्रें मूल कभी रिनात्मक नहीं हो सकता हते हमें प्राप्थ यहमान एक्स बराबर माइनस एक्सो पचास गलत है और घटी का क्रें मूल प्राप्थ होता है पचास रुपे आईए अब जामिती से संबंधित कुछ समस्याओं को देखते हैं क्या इसमें भी यह हमारी साहता करेगा अवश आईए एक प्रशन देखते हैं एक आयताकार खेत का परिमाप साथ मीटर है तथा छेत्फल 200 वर्ग मीटर खेत की लंबाई वे चोड़ाई ग्याद कीजिए अगर हम खेत की लंबाई को X तथा चोड़ाई को Y मान ले तो हम X और Y के पदों में परिमाप को लिख सकते हैं और X और Y के पदों में ही हम छेत्फल को भी व्यक्त कर सकते हैं आईए कोशिश करते हैं माना खेत की लंबाई बराबर है एक्स मीटर और खेत की चोड़ाई बराबर है वाई मीटर खेत क्योंके आयताकार है अते आयत का परिमाप होगा आयताकार खेत का परिमाप होगा दो X जमा दो Y और खेत का छेटफ़ल होगा XY वर्ग मीटर प्रशन के अनुसार आयत का आयताकार खेत का परिमाप है 60 अते हम लिख सकते हैं दो X जमा दो Y बराबर 60 या X जमा Y बराबर 30 तथा छेटफ़ल XY बराबर समस्या में दिया गया है 200 वर्ग मीटर XY में अगर हम X प्लस Y के संबंद से Y का मान प्रतिस्थापित करें तो हमें प्राप्थ होता है X Y का मान है 30 घटा X बराबर 200 कोश्ठक में X की गुणा करने पर हमें मिलता है 30 X घटा X की गहात 2 बराबर 200 200 को समिकरन के दाएं पक्ष में लाने पर हमें समिकरन प्राप्थ होता है 30 X घटा X की गहात 2 घटा 200 बराबर 00 समिकरन को अगर हम घटा के चीन से दोनों पक्षों में भाग दे दें तो हमें समिकरन प्राप्थ होती है X की गहात 2 घटा 30 X जमाद 200 बराबर 00 बाएं पक्ष के ग्रोन खंड करने पर हमें ग्रोन खंड प्राप्थ होते हैं X घटा 20 और X घटा 10 बराबर 00 और X के हमें दो मान प्राप्थ होते हैं 20 या X बराबर 10 अगर X का मान 20 है तो खेटरपल के संबंध से या परिमाब के संबंध में X का मान 20 रखने पर हमें Y का मान प्राप्थ होता है 30 घटा 20 बराबर 10 अगर हम X का मान 10 लें तब परिमाब के ही संबंध से हमें Y का मान प्राप्थ होता है 30 घटा 10 अर्थात 20 इस प्रकार हम देख रहे हैं कि अगर आयत की लंबाई 20 है तो उसकी चोड़ाई 10 है और अगर उसकी लंबाई 10 मीटर है तो उसकी चोड़ाई 20 मीटर है वैसे समान्य तया हम लंबाई को चोड़ाई से अधिक लेते हैं अते आप मान सकते हैं कि आयताकार खेत की लंबाई है 20 मीटर और उसकी चोड़ाई है 10 मीटर हमारे दैनिक जीवन के गती संबंधी प्रश्णों में भी कुछ जामितिय संकल्पनाओं का प्रियोग होता है जैसे आईए इस प्रश्ण में देखते हैं राम व्य मोहन एक स्थान से एक साथ अपनी यात्रा शुरू करते हैं राम पश्चिम दिशा में तथा मोहन दक्षिन दिशा में राम की गती मोहन से पांच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है यदि दो घंटे बाद वे एक दूसरे से पचास किलोमीटर दूर हैं तो दोनों की अलग-अलग ओसत गती ज्यात कीजिए अब अगर हम मान लें कि राम की ओसत गती एक्स है तो इस परस्ट है कि मोहन की ओसत गती होगी एक्स घंटा पांच और दो घंटे में राम द्वारा तय की गई दूरी होगी दो एक्स किलोमीटर और मोहन द्वारा तय की गई दूरी होगी दो एक्स घटा 10 किलोमीटर आईए इस संबन्द को देखते हैं माना राम की ओसद गती बराबर एक्स किलोमेटर प्रति घंटा अते मोहन की ओसद गती होगी एक्स घटा पांच किलोमेटर प्रति घंटा दो घंटे में राम क्योंकि एक घंटे में दूरी तै कर रहे हैं एक्स किलोमेटर अते दो घंटे में करेंगे दो एक्स किलोमेटर वहीं दो घंटे में मोहन द्वारा तै की गई दूरी होगी दो और कोस्ठक में एक्स घटा पांच राम की गती की दिशा है पस्चिम और मोहन की गती की दिशा है दक्षिन अते हम देख रहे हैं कि दोनों की गती की दिशाओं में 90 अंश का कौन बनता है आईए इसे चित्र पर बनाने का प्रयास करते हैं इस चित्र में हम देख रहे हैं यह है उत्तर दिशा, यह दक्षिन, यह पूर्व और यह पश्चिम राम की गति की दिशा है पश्चिम और मोहन की गति की दिशा है दक्षिन और दोनों के बीच की दूरी दो गटे बाद है 50 km हम देख रहे हैं यह एक समकौन तिर्भूज है जिसके अमसार लंब और आधार के वर्गों का योग विकर्ण के वर्ग के बराबर होता है इस संबन्द को लिखते हैं दो एक्स का वर्ग जमा दो एक्स घटा पांच का वर्ग बराबर पचास का वर्ग हमें संबन्द प्राप्त होता है चार एक्स की घट दो जमा दो का वर्ग होता है चार और एक्स का वर्ग यानि चार एक्स का वर्ग जमा पांच का वर्ग होता है पच्चीस और पच्चीस गुणा चार अर्थात सो और एक्स घटा पांच के पूर्ण वर्ग का तीसरा पद है घटा 10 एक्स जिसको चार में गुणा करने पर हमें मिलता है घटा 40 एक्स बराबर 50 का वर्ग है पच्चीस सो चार एक्स की घट दो जमा चार एक्स की घट दो हमें मिलता है आठ एक्स की घट दो घटा एक्स का पद है 40 एक्स और पच्चीस सो को अगर हम समिकर्ण के दाएं पक्ष में लाएं तो वह होता है घटा पच्चीस सो और घटा पच्चीस सो जमा सो हमें मिलता है घटा 2400 बराबर 0 इस समीकरण को अगर हम 8 से भाग दें तो हमें मिलता है X की घात दो घटा 5X घटा 300 बराबर 0 समीकरण के दाएं पक्ष के अगर हम गोणखंड करें तो हमें गोणखंड प्राप्त होते हैं X घटा 20 और X जमा 15 बराबर है 0 हमें X के दो प्राप्त मान हैं X बराबर 20 या X बराबर घटा 15 आप जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति की गती कभी रिनात्मक नहीं हो सकती आते हैं सही प्राप्त उत्तर है X बराबर 20 X बराबर घटा 15 सही उत्तर नहीं है X है राम की गती जो 20 किलोमेटर प्रतिगंटा है मोहन की गती जिसको हमने Y माना था वह इससे 5 कम है अर्थात 20 माइनस 5 बराबर 15 किलोमेटर प्रतिगंटा आज के कारेक्रम में हमने सीखा द्युगात समीकरण को अपनी व्यभारिक समस्याओं के हल में प्रयोक करना इस विधी का सबसे महतुपूर्ण पक्ष है समस्या को द्युगात समीकरण के रूप में परिवर्तित करना जिसको हम आपको एक बार फिर बता रहे हैं समिकरण के पद एक में हम ग्यात की जाने वाली राशी को एक्स मान लेते हैं दूसरे पद में हम समस्या का विशलेशन कर जो भी ग्यात राशियां हैं उन्हें लिख लेते हैं तीसरे पद में हम इन ज्यात और अज्यात राशियों के बीच संबंध इस्थापित करते हैं जो समान्य तया एक द्विगात समिकरण होता है और उसे हल करना आप सीख चुके हैं जिसे हल कर हम चोथे पद में समस्या का हल प्राप्ट कर सकते हैं आप भी अपनी पाठ्य पुस्तक से या अनिक भी किसी समस्या में द्विगात समिकरण के हल का प्रयोग कर सकते हैं अपनी समस्याओं के लिए आप अपने अध्यापक से विचार विमर्ष कर सकते हैं या हमें लिख सकते हैं हमारा पता है